गुड मॉर्निंग हमारे Class-10 के प्यारे बच्चों, आज हम लोग चलेंगे जो हम लोग का पोएट्री वाले सेक्शन में दूसरी पोएम है FireAndIce। आज हम लोग इस पोएम का फुल हिंदी एक्सप्लेनेशन देखेंगे, मींस संपूर्ण हिंदी व्याख्या देखेंगे, जिसमें प्यारे बच्चे आपको एक एक वर्ड की मीनिंग बताते हुए विस्तार से इस पोएम के बारे में चर्चा करेंगे, ताकि दोबारा आपको इस पोएम को पढ़ने की आवश्यकता ना पड़े। और प्यारे बच्चे इसके पहले आपका प्रोज का पहला चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट करा चुके हैं, पोएट्री वाले सेक्शन में आपकी पहली पोएम पूरी तरह से कंप्लीट करा चुके हैं, आज आपकी दूसरी पोएम की शुरुआत हो रही है। तो यदि इसमें से आपका कुछ भी छूटा हो तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, चैनल की प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको Class-10 की नए सेशन की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, जिसमें सारी क्लासेस शेड्यूल वाइज लगी हुई हैं। तो जहां से भी आपका छूटा है आप वहां से देख करके पूरा कर सकते हैं। और प्यारे इस सेशन का हम लोग का इंग्लिश में टारगेट है 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स लाना, तो इसलिए आपकी जिम्मेदारी और बढ़ जाती है। जितनी क्लासेस आपको दी जा रही हैं आप हर क्लास को अटेंड करोगे, कोई भी क्लास आप मिस नहीं करोगे। और प्यारे एक class free plus paid batch दोनों बच्चों के लिए कंबाइंड क्लास है, तो इसलिए पेड क्लास वाले बच्चे बिल्कुल परेशान नहीं होंगे। इसके बाद आपका एक चैप्टर और चलेगा जो आपकी कंबाइंड क्लासेस होंगी, उसके बाद आपकी क्लासेस पूरी तरह से सेपरेट कर दी जाएंगी। और जो बच्चे अभी तक पेड क्लास नहीं ली हुए हैं, अगर आप लेना चाहते हैं तो यहां पर आपको जो नंबर दिया गया है seven three nine two nine three seven one seven two करके जो आपको नंबर दिया गया है, आप इस नंबर पर कॉल करके पेड क्लास ले सकते हैं। और प्यारे पेड क्लास में आपको क्या-क्या चीजें मिलेंगी यहां पर लिखा गया है कि यहां पर आपका complete syllabus means first paper plus grammar पूरी तरह से कंप्लीट कराया जाएगा और ये भी आपका सिलेबस आपका अक्टूबर के लास्ट तक आपका कंप्लीट हो जाएगा। पीडीएफ आपको प्रोवाइड किया जाएगा, मींस क्लास के तुरंत बाद आपका क्लास का पीडीएफ मिल जाएगा। डाउट्स क्लासेस चलेंगी, टेस्ट आपका वीकली और मंथली होगा, मॉडल पेपर कराया जाएगा, मींस आपके बोर्ड परीक्षा में कैसे क्वेश्चन पेपर आएगा उसका आपको मॉडल पेपर के रूप में, कई मॉडल पेपर के रूप में आपको प्रैक्टिस करा दिया जाएगा। और सबसे बड़ी बात प्यारे बच्चे, इस बार आपको पेड क्लास के ग्रुप में रिवीजन सीरीज देखने को मिलेगी। ये वो रिवीजन सीरीज है जिससे हमने पिछले सत्र में 100% पेपर मैच कराए हुए थे। तो प्यारे बच्चे रिवीजन सीरीज इस बार आपको पेड क्लास के ग्रुप में देखने को मिलेगी। और प्यारे बच्चे पेड क्लास की फीस केवल चार सौ निन्यानवे रुपए रखी गई है और ये पूरे सत्र के लिए है, जब तक आपका सिलेबस नहीं कंप्लीट हो जाता, जब तक आपकी, जब तक आपका बोर्ड परीक्षा नहीं कंप्लीट हो जाती, ये तब तक के लिए है। और प्यारे बच्चे फीस पेमेंट आप कैसे करोगे, यहां पर कुछ माध्यम आपको दिए गए हैं, आप गूगल पे, फोन पे, पेटीएम, भीम ऐप किसी भी माध्यम का प्रयोग करके फीस पेमेंट कर सकते हैं। और अगर आप इन माध्यम का प्रयोग कर रहे हैं तो आपको इसी number seven three nine two nine three seven one seven two करके जो आपको नंबर दिया गया है, आपको इसी नंबर पर पेमेंट करने हैं अगर आप इन माध्यमों का प्रयोग करके पेमेंट कर रहे हैं। या फिर प्यारे आपको यहां पर बैंक डिटेल दिया गया है, आप इस बैंक डिटेल का प्रयोग करके भी पेमेंट कर सकते हैं। या फिर प्यारे आपको यहां पर कुछ क्यूआर कोड दिए गए हैं, आप इन क्यूआर कोड को स्कैन करके भी पेमेंट कर सकते हैं। और पेमेंट करने के बाद आपको पेमेंट का स्क्रीनशॉट ले लेना है, उस स्क्रीनशॉट को आपको इसी number seven three nine two nine three seven one seven two number पर आपको व्हाट्सअप कर देने हैं। व्हाट्सअप करने के बाद आपको 24 घंटे के अंदर ही पेड क्लास के ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा।
बाकी प्यारे अगर आपको कोई समस्या दिक्कत आ रही है तो आप इस नंबर पे कॉल भी कर सकते हैं। मीन्स आपको जो ये नंबर दिया गया है, आप seven three nine two nine three seven one seven two करके जो नंबर दिया गया है, आप इस नंबर पे कॉल करके अपनी समस्या का समाधान भी कर सकते हैं। अब जल्दी से प्यारे हम लोग आज की क्लास की शुरुआत करते हैं। आज की क्लास की शुरुआत करने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और Class-10 के हर एक बच्चे तक वीडियो को शेयर कर देंगे। और प्यारे जल्दी से हम लोग इस पोएम पे चलते हैं और पोएम की पहले हम लोग समरी देखेंगे। मीन्स इस पोएम की कहानी क्या है, पहले हम लोग इस पोएम की कहानी समझ जाएंगे, फिर उसके बाद आपका लाइन टू लाइन जो है हिंदी अर्थ देखेंगे। आप लोग अपनी किताब खोल लो, किताब खोल करके एक पेन ले लेना, जो भी आपको टफ वर्ड मीनिंग लगे, जो, जो भी आपको लिखने की आवश्यकता पड़े, आप अपनी किताब पर ही लिख लेना प्यारे, कि तबिया को सजा करके उसे दुल्हन, दुल्हन नहीं बनाना है भैया, ठीक है। दुल्हनिया जैसे सजती संवरती है ना, तो ऐसे भैया दुल्हन उसको नहीं बनाना है, उसको 21 साल पढ़ना है, तो इसलिए ढंग से पढ़ाई करो, ठीक है भैया। अब समझते हैं इसकी समरी, समझते हैं मीन्स इसकी कहानी समझते हैं। <coughs> तो प्यारे बच्चे यहाँ पर जो है संसार के समाप्त होने के बारे में बात किया गया है कि यह संसार कैसे समाप्त हो सकता है, इसके बारे में भैया बात किया गया है। अब प्यारे बच्चे संसार कैसे समाप्त हो सकता है, अब चैप्टर का नाम, इस पोएम का नाम आप क्या देख रहे हैं, fire and ice. Fire means होता है आग होता है, आइस मीन्स होता है बर्फ होता है, मीन्स यह संसार आग और बर्फ से समाप्त हो सकता है। अब इसके साथ साथ जो है पोएट यहाँ पर जो रॉबर्ट फ्रॉस्ट हैं, इसके साथ साथ Fire का अर्थ इन्होंने बताए हुए हैं कि डिजायर भी होता है, मीन्स इच्छा भी होता है। Fire का जो मीनिंग है, जो इसका भावार्थ निकलेगा, वो जो है इच्छा से इसकी कंपैरिजन कर दिए हुए, सीधे कह सकते हो कि Fire की तुलना उन्होंने इच्छा से की हुई है, मीन्स आग से भी समा-, संसार समाप्त हो सकता है और इच्छा से भी संसार समाप्त हो सकता है। और प्यारे आइस की तुलना इन्होंने क्या की, किससे की हुई है, हेट्रेड से की हुई, मीन्स नफरत से कर दिए हुए हैं। तो प्यारे ये दो तुलना इन्होंने की हुई हैं, Fire की तुलना डिजायर से और जो है आइस की तुलना हेट्रेड से कर दिए, मीन्स नफरत से कर दिए। अब इन चारों से मीन्स Fire और आइस का जो सा-, जो है शाब्दिक मीनिंग है, जो आग और इसका बर्फ जो शाब्दिक मीनिंग है, इससे संसार कैसे समाप्त होगा, और जो डिजायर और हेट्रेड मीन्स इच्छा और जो नफरत है, इससे संसार कैसे समाप्त होगा। अब हम लोग जो है एक मिनट उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो प्यारे से आपको पता है Fire मीन्स होता है आग होता है। आग मीन्स आप समझते हो कि आपका टेम्परेचर दिनों दिन बढ़ रहा है, मीन्स ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है, ग्लोबल वार्मिंग से आपका टेम्परेचर बढ़ रहा है। और प्यारे आपको पता है इस समय जो है टेम्परेचर जो राजस्थान वाले क्षेत्र का होता है वहां पर छप्पन सत्तावन डिग्री सेल्सियस पहुंच जाता है गर्मियों में। और प्यारे आपको पता है 100 डिग्री सेल्सियस पे पानी उबलने लगता है। और अगर टेम्परेचर ऐसे ही बढ़ता चला जाएगा तो बताओ आग से दुनिया समाप्त नहीं हो जाएगी, ये पूरा संसार ही आग से समाप्त हो जाएगा। तो प्यारे ये हो गया Fire का एक्चुअल मीनिंग हो गया कि कैसे Fire से संसार समाप्त होगा। अब इसका जो सिंबॉलिक मीनिंग उन्होंने दिए हुए हैं, मीन्स इसका जो दूसरी मीनिंग इन्होंने बताई हुई है, Fire का जो तिल-, तुलना इन्होंने डिजायर से किए हुए हैं। अब हम लोग उससे समझ जाते हैं कि डिजायर से कैसे समाप्त होगा संसार। तो प्यारे ये बताओ, किसी की इच्छाएं सीमित होती हैं? लोगों की सभी की इच्छा जो है बढ़ती चली जाती है। जैसे आज अगर हमारे पास सौ रुपया है तो हम चाहेंगे कि हमारे पास हजार रुपया हो जाए, और भैया हमारे पास हजार रुपया आ गया तो हम चाहेंगे तो हमारे पास लाख रुपया हो जाए, और लाख रुपया हो जाएगा तो सोचेंगे करोड़ हो जाए, करोड़ हो जाए तो फिर सोचेंगे अरबपति हो जाए, मतलब अरबपति के बाद फिर, फिर सोचेंगे पता नहीं कितने का पति हो जाए। भैया कितने का पति है, मतलब वो वाला पति की बात नहीं कर रहे हैं, मतलब पैसा वाले में कितने का पति हो जाए, उन्हें जो है उनकी इच्छाएं बढ़ती चली जाती हैं। तो भैया ये होता है कि लोगों की इच्छाएं समाप्त नहीं हो रही हैं। जैसे आज जो है कोई देश जो है, हर देश एक दूसरे देश पर आक्रमण करने के बारे में सोच रहे हैं, उस क्षेत्र को कब्जियाने के बारे में सोच रहे हैं, और अगर आक्रमण कर दिए प्यारे तो जरा सोचो कि क्या होगा। यही तो रीजन था वर्ल्ड वार जो हुआ था, जो विश्व युद्ध हुआ था, एक दूसरे के कब्जे पर ही तो विश्व युद्ध हो गया था, पूरा संसार जो है उसमें जो है कितने लोग मर गए थे। तो वही चीज है, अगर जो है इच्छाएं लोगों की इसी तरह से बढ़ती रहेंगी ये संसार समाप्त हो सकता है। तो Fire मीन्स जैसे आग आज बढ़ रही है, जैसे टेम्परेचर ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है, वैसे लोगों की इच्छाएं भी बढ़ रही हैं। तो इसलिए Fire की तुलना किससे कर दिया गया है, डिजायर से कर दिया गया है। तो भैया कहते नहीं, कहते हैं ना उसके अंदर बहुत आग है, आग मतलब उसके अंदर बहुत इच्छा है, तो इसलिए Fire की तुलना डिजायर से की हुई है, और डिजायर Fire इस तरह से संसार की समाप्ति हो सकती है। अब हम लोग चलते हैं प्यारे बच्चे आइस की तुलना पे चलते हैं। Ice मीन्स बर्फ, बर्फ से कैसे संसार समाप्त होगा पहले इसका शाब्दिक मीनिंग समझते हैं। तो प्यारे बच्चे बर्फ से कैसे संसार समाप्त हो सकता है, आपको पता है कि जो है ग्लेशियर जो है, ग्लेशियर धीरे धीरे पिघल रहे हैं, और अगर ग्लेशियर सभी पिघल गए तो भैया क्या होगा कि पूरे पृथ्वी पर जो है क्या हो जाएगा, पानी ही पानी हो जाएगा, और पानी ही पानी हो जाएगा तो हम लोग पानी के नीचे आ जाएंगे, यह संसार क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। ये तो आइस की वजह से हो गया कि आइस की वजह से संसार कैसे समाप्त होगा। अब प्यारे बच्चे आइस की तुलना इन्होंने की हुई है किससे, हेट्रेड मीन्स नफरत से किए हुए हैं। अब नफरत से कैसे संसार समाप्त होगा, और आइस की तुलना नफरत से किए हुए हैं। कहते हैं ना कि वह बर्फ के समान ठंडा है, तो ठंडा मतलब वो अंदर वही अंदर चल रहा है, ठीक है। तो वही बात होती है आपका नफरत, नफरत अंदर ही अंदर चलता है, केवल शो ऑफ नहीं होता है नफरत का। तो वही बात आपका होता है प्यारे बच्चे, नफरत होती है। जैसे सपोज that आज भारत को बहुत ज्यादा जो है नफरत हो गई है पाकिस्तान से, हालांकि भारत को नफरत नहीं है, लेकिन जो पाकिस्तान जो नल्ला देश है उसी को भारत से नफरत है। सपोज that Pakistan को भारत से बहुत ज्यादा नफरत हो गई है, और जब नफरत हो गई तो भारत पर वो अटैक करने का, आक्रमण करने के बारे में सोचेगा, और धीरे धीरे कर भी रहा है। तो भैया भारत उसका जो है बढ़िया से जवाब देगा ना, जवाब देगा तो उसमें नुकसान उसका होगा कि नहीं नुकसान होगा, तो एक दूसरे का इससे नुकसान हो रहा है कि नहीं नुकसान हो रहा है। तो यही चीज है, नफरत जब बढ़ जाती है तो एक दूसरे का नुकसान होता है, और ये नुकसान जो है कब किस रूप में बढ़ जाएगा। और जैसे किसी का जो हम जब किसी के प्रति नफरत होती है तो उस नफरत में कभी-कभी जो है लोग मर्डर भी कर देते हैं, मीन्स हत्या भी कर देते हैं। तो भैया उन नफरत का ही तो खामियाजा है। तो इसलिए जो है यहाँ पर कवि कहे हुए हैं इस हेट्रेड, इस नफरत से भी संसार क्या हो सकता है, समाप्त हो सकता है। तो प्यारे ये इस पोएम का जो है दोनों मीनिंग हो गया, Fire और Ice से कैसे संसार समाप्त हो सकता है और डिजायर और हेट्रेड से कैसे समाप्त हो सकता है, हमने एकदम बढ़िया से आपको बता दिए हुए हैं। अब हम लोग चलते हैं प्यारे बच्चे पोएम पे चलते हैं, और इतना शानदार ढंग से आपको कोई नहीं बता सकता है प्यारे बच्चे, आपको एकदम भावार्थ समझा दिए हुए हैं। अब चलते हैं हम लोग पोएम पे चलते हैं। अब पोएम तो आप चुटकी में समझ, समझ जाएंगे, पांच मिनट में पूरी पोएम ही आप कंप्लीट कर देंगे। भैया बस आपको ध्यान से सुनना है, ध्यान अपना इधर उधर मत भटका देना कि किसी और के बारे में सोचने लगे, कौन लड़की के बारे में सोचने लगे, उसके जुल्फों के बारे में। भैया इधर उधर ध्यान नहीं भटकाना है, आपको ध्यान हमारे ऊपर रखना है। जो बतिया हम बता रहे हैं उसको एकदम ध्यान से सुनो। आप देखो इसमें क्या है, टेक्स्ट में आ जाओ, अपनी किताब खोल लो, जो वर्ड मीनिंग आपको फिर से लिखते चलना। आप देखो इसमें सम से कुछ लोग कहते हैं the world means यह संसार, will end means समाप्त हो जाएगा, इन Fire मीन्स आग से, मीन्स कुछ लोग कहते हैं कि यह संसार आग से समाप्त हो जाएगा। आग मीन्स आग आपका एक जो ये हो गया, और आग मीन्स इच्छा भी हो जाएगी, डिजायर, डिजायर आपको बताया ना, डिजायर मीन्स इच्छा, मीन्स कुछ लोग कहते हैं यह संसार आग अर्थात इच्छा से ही क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। सम से इन Ice, कुछ लोग कहते हैं यह संसार किससे समाप्त हो जाएगा, बर्फ से समाप्त हो जाएगा। आप प्यारे बच्चे बर्फ मीन्स नफरत से, मीन्स कुछ लोग कहते हैं यह संसार बर्फ अर्थात नफरत से क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। ये दो लाइन का अर्थ हो गया। अब आगे देखते हैं, From what I have tasted of desire. अब ध्यान देना, फ्रॉम what means जो, I have tested, tested means होता है अनुभव करना, जो हमने अनुभव किया, ऑफ डिजायर मीन्स इच्छा के बारे में, और जो हमने इच्छा के बारे में अनुभव किया, I hold with, इसलिए मैं सहमत हूं। Hold with means, hold with means होता है सहमत होना, इसलिए मैं सहमत हूं those means उन लोगों से, who favour fire, favour means होता है पक्ष लेना, Fire मीन्स आग का, जो आग का पक्ष लेते हैं, इसलिए मैं उनसे सहमत हूं। तो प्यारे बच्चे ये क्यों सहमत हैं, क्योंकि इन्होंने जो अनुभव किया हुआ है इच्छा के बारे में, इच्छा के बारे में जो अनुभव किए हुए हैं, इसलिए ये जो है पोएट उन लोगों से सहमत हैं जो ये लोग कह-, जो लोग ये कहते हैं कि यह संसार किससे समाप्त हो जाएगा, Fire मीन्स आग से समाप्त हो जाएगा। तो इसलिए प्यारे ए पोएट का इस चार लाइन में एक कहने का संदर्भ है। तो मीन्स यहां पर पोएट ने इस कह दिए हुए हैं कि यह संसार किसकी वजह से समाप्त होगा, डिजायर मीन्स इच्छा की वजह से संसार समाप्त हो जाएगा। फिर से चारों लाइन, चारों लाइनों का अर्थ एक बार देख लेना कि सम से कुछ लोग कहते हैं the world will end in fire, कि यह संसार जो है आग से समाप्त हो जाएगा।
अर्थात इच्छा से समाप्त हो जाएगा। सम से इन आइस, कुछ लोग कहते हैं कि यह संसार आइस मीन्स बर्फ से समाप्त हो जाएगा, अर्थात नफरत से समाप्त हो जाएगा। From what I have tasted, लेकिन जो कुछ भी हमने अनुभव किया हुआ है आप डिजायर मीन्स इच्छा के बारे में, और जो कुछ हमने इच्छा के बारे में अनुभव किए हुए हैं, I hold with, इसलिए मैं सहमत हूं, those means उन लोगों से, who favour fire, जो पक्ष लेते हैं आग का, इसलिए मैं उन लोगों से सहमत हूं जो आग का पक्ष लेते हैं, मीन्स Fire का पक्ष लेते हैं, जो Fire से कहते हैं संसार समाप्त हो जाएगा, इसलिए मैं उनसे सहमत हूं, क्योंकि जो है पोएट रॉबर्ट फ्रॉस्ट डिजायर के बारे में इनका अनुभव बहुत अच्छा खासा है। ये प्यारे आपका शुरुआती चार लाइन का अर्थ हो गया, जिसमें बताया गया कि ये संसार आग की वजह से अर्थात डिजायर की वजह से संसार समाप्त हो जाएगा। आगे चलते हैं प्यारे, दूसरे स्टैंजा पे चलते हैं, और दूसरा स्टैंजा पे चलने से पहले प्यारे जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। जो भी बच्चे वीडियो को लाइक नहीं किए हैं जल्दी से प्यारे वीडियो को लाइक करो और सभी बच्चे तक वीडियो को शेयर कर देना। अब प्यारे यहाँ पर देखिए आपका दूसरा पैराग्राफ, दूसरा स्टैंजा, दूसरा स्टैंजा क्या है, बट if, लेकिन यदि, it had to perish twice, perish means होता है नष्ट होना, ट्वाइस मीन्स होता है दोबारा, पेरिस मीन्स होता है नष्ट होना, समाप्त होना, बर्बाद हो जाना। अब यहां पर क्या दिए हुए, बट if, but means लेकिन, if means यदि, लेकिन यदि it had to perish twice, यह दोबारा नष्ट होता है, मीन्स यह संसार यदि दोबारा नष्ट होता है, I think मैं सोचता हूं, I know मैं जानता हूं, इनफ मीन्स पर्याप्त रूप से, ऑफ हेट मीन्स नफरत के बारे में। तब पोएट मीन्स रॉबर्ट फ्रॉस्ट कहते हैं कि मैं समझता हूं कि मैं पर्याप्त रूप से नफरत के बारे में जानता हूं, टू से कहने के लिए, that for destruction means बर्बाद करने के लिए, मीन्स नाश करने के लिए, सब कुछ समाप्त करने के लिए, तब मैं पर्याप्त रूप से किसके बारे में जानता हूं, नफरत के बारे में जानता हूं। आगे देखो, Ice is also great means बर्फ आल्सो मीन्स भी, ग्रेट मीन्स अत्यधिक, मीन्स तब बर्फ भी अत्यधिक, and would suffice, would means आपका पता है ये तो आपकी हेल्पिंग वर्ब हो गई, और सफिस मीन्स होता है पर्याप्त होना, तो बर्फ भी क्या होगी, अत्यधिक और पर्याप्त होगी इस संसार के नष्ट करने के लिए, तब बर्फ भी क्या होगी, अत्यधिक और पर्याप्त होगी। अब भैया अगर नहीं समझ में आएगा होगा तो हम दोबारा समझा रहे हैं, एकदम ध्यान से समझो, एकदम समझ जाओ कि आपके दिमागवा में घोर की पिला देंगे, बस हमारी बात को आप लोग एकदम ध्यान से सुना करो भैया। अब देखो फिर से, बट if यदि, यदि, लेकिन यदि it had to perish twice means इस संसार को यदि दोबारा समाप्त होना हो, पेरिश मीन्स होता है समाप्त होना, नष्ट होना, और ट्वाइस मीन्स होता है दोबारा, लेकिन यदि संसार को दोबारा समाप्त होना हो, I think मैं सोचता हूं, I know enough of hate कि मैं पर्याप्त रूप से नफरत के बारे में जानता हूं, to say that for destruction means बर्बादी के लिए, Ice is also great means जो है बर्फ भी अत्यधिक है, एंड वुड सफिस और पर्याप्त होगी मीन्स जो है तब मैं यह समझता हूं, मीन्स मैं यह जो है तब नफरत के बारे में जो मैं जानता हूं उसके बारे में समझता हूं कि टू से कहने के लिए that for destruction means बर्बादी के लिए ice is also great means बर्फ भी अत्यधिक है एंड वुड सफिस और पर्याप्त होगी। पर्याप्त किस लिए होगी? इस संसार के नष्ट के लिए बर्फ भी तब क्या होगी? पर्याप्त होगी। मीन्स जो है नफरत की वजह से भी ये संसार समाप्त हो सकता है। बर्फ की वजह से प्यारे आप दोनों मीनिंग समझ जाओगे। बर्फ मतलब एक बर्फ वो ग्लेशियर पिघलने वाली जो बात बताई आपको, और एक बर्फ मीन्स हो जाएगा नफरत, जो आपको यहाँ पर पोएट ने किए हुए हेट शब्द का प्रयोग किए हुए ना, तो जो यहाँ पर हेट शब्द का प्रयोग किए हुए उस दूसरे का मतलब समझ जाओगे नफरत। मीन्स इस नफरत से भी संसार दोबारा अगर समाप्त होना हो तो नफरत से भी समाप्त हो सकता है और आइस मीन्स बर्फ से भी समाप्त हो सकता है। ये प्यारे दूसरे स्टेंजा का हिंदी अर्थ हो गया। फिर से देख लो, but if it had to perish twice, लेकिन यदि इसे दोबारा नष्ट होना हो, एक बार तो नष्ट हो चुका पृथ्वी, संसार नष्ट हो चुका किसकी वजह से? डिजायर की वजह से, लेकिन अगर जो है फिर जो है पुनर्जीवित हो गया संसार तब जो है कैसे नष्ट होगा? तो वही चीज दी हुई है, but if it had to perish twice, यदि इसे दोबारा नष्ट होना हो, I think मैं सोचता हूं, I know enough of it, कि मैं पर्याप्त रूप से नफरत के बारे में जानता हूं, टू से यह कहने के लिए that for destruction की बर्बादी के लिए ice is also great means बर्फ भी अत्यधिक है एंड वुड सफिस और क्या होगी? पर्याप्त होगी। किस लिए पर्याप्त होगी? इस संसार के समाप्ति के लिए। तो भैया ये दूसरी पोएम का एकदम बेहतरीन हिंदी अर्थ हो गया, इससे बेहतरीन कोई आपको हिंदी अर्थ नहीं बता सकता है। एकदम हमने गहराई में जाकर के हिंदी अर्थ बताए हुए हैं। उम्मीद करते हैं आपको अच्छे से समझ में आया होगा, कहीं कोई दिक्कत समस्या प्रॉब्लम नहीं होगी। तो प्यारे जो हम लोग का टारगेट है हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड, ये इसे आपको भूलना नहीं है, इसे प्यारे आपको प्राप्त करना है, तो इसलिए कोई किसी भी प्रकार की लापरवाही बर्दाश्त नहीं होगी। और जो बच्चे प्यारे पेड क्लास नहीं लिए हुए हैं, अगर आपको लेना है तो जो आपको नंबर दिया गया है seven three nine two nine three seven one seven two करके जो आपको नंबर दिया गया है, आप उस नंबर पे कॉल करके पेड क्लास ले सकते हैं, क्योंकि प्यारे इस बार यूट्यूब पे बहुत सारी क्लासेस नहीं हो पाएंगी। पेड क्लास में आपको जो है सारी क्लासेस एकदम बेहतरीन क्लासेस देने वाले हैं, तो इसलिए जो है प्यारे बच्चे कोशिश करना सभी बच्चे जितने बच्चे ले सकते हैं सभी बच्चे जो है पेड क्लास जरूर ले लेंगे। तो प्यारे बच्चे सेशन की समाप्ति ही करते हैं, और जो बच्चे चैनल पे पहली बार आए थे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे और Class-10 के हर एक बच्चे तक वीडियो को शेयर कर देंगे। और कुछ बेहतरीन लाइनों के साथ क्लास की समाप्ति करते हैं कि परिंदों को मंजिल मिलेगी यकीनन, ये फैले हुए उनके पंख बोलते हैं, वो लोग रहते हैं खामोश अक्सर जमाने में जिनके हुनर बोलते हैं। तो प्यारे प्यारे बच्चे आपको अभी खामोश होकर के एकदम शांत होकर के अपनी पढ़ाई करनी है। जिस दिन आप बोर्ड परीक्षा के टॉपर बनोगे उस दिन आपका हुनर दुनिया देखेगी, आपके, आपको जो है लोग जान जाएंगे। तो इसलिए अभी आपको खामोश रह करके आपको मेहनत करनी है, ऐसी प्यारे बच्चे आपसे उम्मीद करते हैं। इन्हीं उम्मीदों के साथ सेशन की समाप्ति करते हैं। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें, अपने परिवार का ध्यान रखें। लव you all प्यारे बच्चों।